नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ज्ञान की अनुभूति शब्दों का विषय नहीं है, अनुभव का विषय है। ऐसे ही शांति शब्दों का विषय नहीं है, अनुभव का विषय है। और यह अनुभव जीते जी वर्तमान में हमारे जीवन में अवश्य घटित होना चाहिए। और जब तक यह घटित नहीं होगा, बिना, बिना इसके घटित हुए हम भटकते रहेंगे और वो सुख हमें नहीं मिलेगा जिसके लिए मानव तन मिला है। इसलिए नर्तन पाए यतन कर ऐसा जिससे वो करतार मिले, और ऐसी उत्तम योनि न बनू न तुझे बारंबार मिले। ओम नमो नारायण। बात करते हैं 6 December 2023 के राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। मार्गशीर्ष मास कृष्ण पक्ष की नौमी, विक्रम संवत 2080, मार्गशीर्ष मास की 21 प्रविष्टि, सप्ताह 1945 मार्गशीर्ष 15, तदनुसार बुधवार 6 December 2023, सूर्यकालीन तिथि नौमी है। तिथि का जो समाप्ति काल है 7 December सुबह तीन बजकर चार मिनट पर। सूर्यकालीन योग प्रीति योग है। योग का जो समाप्ति काल है रात्रि ग्यारह बजकर तीन मिनट, अगला योग आयुष्मान होगा। सूर्यकालीन करण तैतिल करण है। करण का समाप्ति काल दोपहर एक बजकर तिरपन मिनट, अगला करण गर होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र उत्तर फाल्गुन नक्षत्र है। नक्षत्र स्वामी सूर्यदेव है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है वो 7 December सुबह छह बजकर उनतीस मिनट पे, यानी आज चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण करेंगे और चंद्रदेव आज सिंह राशि में है। 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा आपकी राशिफल की बात करूंगा, लेकिन उससे पहले आज के ग्रह योगायोग की चर्चा करें कि आज सूर्यकालीन लग्न क्या है, सभी ग्रह देवता किस किस राशि में संचरण कर रहे हैं, इसकी चर्चा करें। तो सूर्यकालीन जो लग्न है वो है वृश्चिक लग्न। वृश्चिक राशि में सूर्यदेव और मंगलदेव, सिंह राशि में चंद्रदेव, धनु राशि में बुधदेव, मेष राशि में बृहस्पतिदेव, तुला राशि में शुक्रदेव, कुंभ राशि में शनिदेव और मीन राशि में राहुदेव और कन्या राशि में केतुदेव। यह है ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 6 December 2023 का मैंने राशिफल लिखा है। सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर तैंतीस मिनट तक आज अभिजीत मुहूर्त नहीं है, दो मुहूर्त है और ये अवधि 42 मिनट है की है और इन 42 मिनट में आज कोई भी शुभ कार्य करना उत्तम नहीं माना गया। ऐसी सलाह मेरी और मर्जी आपकी। अमृत का चौगड़िया सुबह आठ बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर छत्तीस मिनट, सुबह का चौगड़िया सुबह दस बजकर चौवन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर बारह मिनट तक। लाभ का चौगड़िया शाम चार बजकर छह मिनट से लेकर शाम पांच बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो दोपहर बारह बजे से लेकर डेढ़ बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया, ऐसी सलाह मेरी और मर्जी आप। यात्रा पूर्व दिशा की ठीक रहेगी और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व साबुत धनिया चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है और इस समय यात्रा के अति आधुनिक साधन है जिनकी गति बहुत तेज है, इसलिए किसी दिशा में यात्रा करें कोई प्रतिबंध आपके ऊपर नहीं है। लेकिन जब आप यात्रा के लिए आज के दिन घर से बाहर निकले तो पहले सात कदम पूर्व दिशा की ओर जाए। इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाएंगे, कष्ट कम आएगा। नमो नारायण। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आठ बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक की होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, 6 दिसंबर आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 6 दिसंबर आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताने जा रहा हूं पूरे वर्ष भर लाभ और आपको सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें, और अगर आपका जन्मदिन है तो इस उपाय को आप स्वयं करें। आज प्रातःकाल नित्य कर्म से निवृत्त स्नान उपरांत सूर्योदय के समय श्रद्धापूर्वक भगवान गणपति का पूजन करें। धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें। कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, परिवार, समाज, जीवन में कोई भी समस्या, उठापटक, विघ्न और बाधाएं हो तो 108 हरी इलायची की माला कच्चे हरे धागे में बनाकर चौकी पर शुद्ध वस्त्र अपने सामने रख दीजिए। शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए और गणेश गायत्री का 108 बार जाप करने के उपरांत ये माला गणपति के श्री चरणों में अर्पित कर दें। पूजा के उपरांत श्रद्धा अनुसार बथुआ, पालक अपने हाथ से गाय को खिला दीजिए। ये उपाय हर बुधवार को करिएगा और साल भर करिएगा। कैरियर, कामकाज, नौकबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार में कोई भी विघ्न, बाधा और परेशानी होगी उससे छुटकारा मिल जाएगा। नमो नारायण। मैं बात करूंगा आपकी राशिफल की। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी, बुजुर्गों के लिए भी, बच्चों के लिए। और सबसे पहले जो बात, सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि की। मेष राशि वालों के लिए चंद्रदेव पंचम भाव में संचरण कर रहे हैं और पंचम भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें। नक्षत्र गण इस बात का संकेत दे रही कि कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार, स्वास्थ्य, आज अनुकूलता, लाभ और सफलता का संकेत, सभी चीजें अपनी अपनी जगह पर ठीक रहेगी, काम भी बनेंगे, नौकरी में सफलता मिलेगी, स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा, रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे और कामकाज कारोबार में आर्थिक पक्ष की सुदृढ़ता भी आएगी। आज अपनों का सहयोग बहुत अच्छा रहेगा, स्वजनों का सहयोग बहुत अच्छा रहेगा। हाँ, भागदौड़ है, मेहनत है, संघर्ष है, लेकिन सफलता है। लेकिन दो तीन चीजें जिन पर आपको काम करना पड़ेगा। एक, अधिकारों का नाजायज फायदा नहीं उठाए। दूसरा, जिम्मेदारी के प्रति लापरवाही नहीं करें। आप युवा हैं, कामकाज, नौकरी, कारोबार के हिसाब से सफलता का संकेत है। साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी। कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में अच्छी सफलता मिलेगी और कामकाज के अच्छे अवसर भी मिलेंगे। क्या करें, कार्य क्षेत्र में प्रयास सकारात्मक और विनम्रता के साथ करना आज बहुत जरूरी है। क्या ना करें, अपने कार्य के लिए दूसरों पर भरोसे ना रहे। शुभ अंक चार, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है मेष राशि वालों। ओम राम दूताय विद्महे कपिराजाय धीमहि तन्नो हनुमत प्रचोदयात्। सूर्योदय से पहले साढ़े तीन से साढ़े चार के बीच में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाकर इस मंत्र की तीन माला जाप करने से संपूर्ण विघ्न बाधा और परेशान से छुटकारा मिलेगा। आज नमन और बात करते हैं वृषभ राशि। चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। सितारों की चाल प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत दे रही। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही है कि कहीं से अप्रिय समाचार से मन प्रसन्न परेशान होगा, धन का अपव्यय है, कार्यों में बाधा है, पारिवारिक उलझनों से मन परेशान रहेगा और घर परिवार में अपने ही सदस्यों सदस्यों का विरोध सहन करना पड़ सकता है। आज कामकाज, कारोबार, नौकरी में सतर्कता की आवश्यकता है। तनाव को अपने ऊपर हावी नहीं होने दें, लेकिन अत्यधिक आत्मविश्वास से भी बचना होगा। स्वास्थ्य संबंधी परेशानी है, सामाजिक मामलों में मानहानि का संकेत है और वाद विवाद का सामना भी करना पड़ सकता है। Prevention better than cure, सावधानी अपेक्षित है। क्या करें, अपने और अपनों और मित्रों के साथ व्यवहार में मधुरता लाए, क्योंकि मुसीबत में अपने ही खड़े होते हैं साथ। क्या ना करें, जल्दबाजी में कोई कार्य ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग आसमानी। भाग्य आपके पक्ष में केवल केवल चालीस परसेंट ही लाभ का संकेत है वृषभ राशि वालों। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। ये शिव की गायत्री है और महादेव की इस गायत्री का जाप करने से कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमन और बात करते हैं मिथुन राशि। तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण कराएं। नक्षत्र गणना उत्तम लाभ और सफलता का संकेत दे रही। आय के नए साधन उपलब्ध होंगे। नौकरी में उन्नति से धन लाभ और मान सम्मान बढ़ेगा और स्वास्थ्य और पराक्रम बढ़ेगा। देश विदेश से कैरियर कारोबार संबंधी शुभ समाचारों की प्राप्ति का भी योग है। जिस तरह के घर योगायोग है, विद्यार्थी और युवाओं के लिए उच्च शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में अच्छे अवसर मिलेंगे। व्यापार में लाभ और निजी संबंध भाग्यशालता रहेगी। भाग्य का अच्छा साथ मिलेगा। कामकाज, कारोबार, कैरियर में और शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेंगे।
क्या करें? पारिवारिक खुशियों पर ध्यान दें। क्या ना करें? वैचारिक मतभेद ना पनप। शुभ अंक चार, शुभ रंग क्रीम। भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत है मिथुन राशि वालों। ओम एक दंताय च विद्महे गौरी सुताय च धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। भगवान गणपति के इस मंत्र का जाप करने से विघ्न बाधा और परेशानी से छुटकारा होगा आज आपका। नमन और बात करते हैं कर्क राशि, लेकिन उससे पहले आज का उपाय। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, संपूर्ण प्रयासों के बावजूद भी पारिवारिक कलह से पीछा नहीं छूट रहा हो तो आज के दिन यानी बुधवार के दिन पूजा प्रारंभ करें। लगातार 21 बुधवार करना है। नित्य क्रम में स्नान देखते हुए उपलों के अंगार पर, पर सात चुटकी पिसा हुआ लोबान या फिर गूगल डाले और पूरे घर में धूप दे दीजिए। ये हर बुधवार को करें, सूर्य उदय से पहले और सूर्यास्त के बाद। संपूर्ण कष्ट, परेशानी और नकारात्मक ऊर्जा से पीछा छूटेगा। नमन बात करते हैं कर्क राशि। चंद्रदेव दूसरे भाव में संचरण करें और दूसरे भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें। समय और परिश्रम में सुधार होगा। नवीन कार्य में जल्दबाजी नहीं करें। कार्य क्षेत्र पर संयम बरतें, स्वजनों का सहयोग करें। व्यर्थ की बात विवाद समय नष्ट न करें। मेहनत, परिश्रम, संघर्ष का पूर्ण फल मिलेगा और आर्थिक सुदृढ़ता के साथ साथ रोजगार के साधन भी उपलब्ध होंगे। आप युवा और विद्यार्थी हैं। युवाओं के लिए आज का दिन interior, dairy product, marriage bureau, transport, railway, income tax जैसे विभागों में उच्च पदों पर प्रशासनिक अफसरों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। मनोनुकूल सफलता, उन्नति का अवसर। इस क्षेत्र में प्रमोशन भी हो सकता है यदि आप नौकरी करो। मान सम्मान और यश में भी वृद्धि होगी, जिससे कि घर युगायुग है। कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में युवाओं के लिए नक्षत्र गणना पूर्णता लाभ का संकेत दे रही। क्या करें? मित्रों के साथ संबंध सुधारें। क्या ना करें? कामकाज में ज्यादा कोई फेरबदल ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत कर्क राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक मृत्युंजय मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। एक सौ आठ बार। त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धिनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्युर्मुक्षीयमामृतात्। इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना अति उत्तम रहेगा और सारा दिन खुशियों से बीतेगा। नमन बात करते हैं सिंह राशि, लगन भाव में चंद्रदेव, लगन भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। समय शुभ है, भाग्य साथ देगा। स्वास्थ्य और बाहुबल में वृद्धि होगी। शुभ कार्य की योजना बनेगी। भाई बंधुओं का पूर्ण सहयोग मिलेगा। नौकरी में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और कार्यस्थल पर आपका वर्चस्व बढ़ेगा। कार्य क्षमता के साथ साथ आज कार्यस्थल पर उच्च अधिकारी का पूर्ण सहयोग मिलेगा। आप सरकारी या गैर सरकारी नौकरी में काम करते हैं, आज संतुष्टि का दिन है, लाभ मिलेगा, सरकार से पूर्ण लाभ मिलेगा। मनोनुकूल प्रमोशन, स्थानांतरण, पुराना कोई पूंजी निवेश उसमें सफलता है और शिक्षा के क्षेत्र में भी आगे अच्छा मौका मिलेगा। क्या करें? परिश्रम से कार्य सफलता मिलेगी। मूल मंत्र आज आज का यही है कि मेहनत और परिश्रम करें। क्या ना करें? गैर कानूनी कार्य न करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग ऑरेंज। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है सिंह राशि वालों। ओम आदित्याय च विद्महे प्रभाकराय च धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्।
सूर्योदय के समय इस मंत्र का जाप करें, भगवान सूर्य को जल अर्पित करना आज शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं कन्या राशि। बारहवें भाव में चंद्रदेव है और बारहवें भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्र में संचय करें। समय प्रतिकूलता और परेशानी और कष्ट का संकेत है। आज चिंताएं हैं, व्यर्थ के कष्ट है, पारिवारिक समस्याएं हैं, निजी संबंधों में कड़वाहट है और सरकार से हानि का संकेत और वाहन दुर्घटना का प्रबल संकेत नजर आ रहा है। लापरवाही नहीं करें। चिंताओं से मुक्ति पाना आज सहज नहीं नजर आ रहा है। मेहनत और परिश्रम करना पड़ेगा। कार्य व्यवसाय में हानि और रकम आदि का डूबना संभव है। तथाकथित लोगों से धोखा मिल सकता है और तनाव बढ़ेगा और स्वास्थ्य प्रभावित हो सकेगा। लापरवाही और असावधानी आपके लिए दुख का कारण बनेगी। किसी पर भी अंधा विश्वास नहीं करें। तथाकथित मित्र मंडली आपको धोखा देगी। भागदौड़ और परिश्रम के बावजूद भी वो सफलता नहीं मिलेगी जो आपको मिलना चाहिए। गैर कानूनी कार्य और अनैतिक कार्य से अपना आपको दूर नहीं रखा तो मोटा नुकसान है। क्या करें? बुजुर्गों की सलाह से काम करें। क्या ना करें? जोखिम के काम में हाथ ना डालें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पक्ष में केवल 35% लाभ का संकेत है। कन्या राशि वालों, ओम एकदंताय च विद्महे वक्रतुंडाय च धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। इस मंत्र का ज्यादा से ज्यादा जाप करने से सारा दिन खुशियों से बीतेगा। नमन। और बात करते हैं तुला राशि। ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें, समय उत्तम है। नक्षत्र गणना अनुकूल परिवर्तन और प्रगति और लाभ मार्ग के प्रशस्तता का प्रबल संकेत दे रहे हैं। बुद्धि विवेक से सोचे हुए कार्य में सफलता हासिल करेंगे। कार्य व्यवसाय में मजबूती आएगी। परिवार में खुशियां और शुभ समाचार मिलेंगे। यात्रा सुखद रहेगी। विद्यार्थी और युवाओं के लिए शिक्षा के क्षेत्र में सफलता और कड़ी मेहनत का पूर्ण फल मिलेगा। युवाओं को कैरियर और कामकाज में उत्तम अवसर के साथ साथ आर्थिक पक्ष की सुधरता भी आएगी। क्या करें? स्वेच्छानुकूल कार्य में नियमों का पालन जरूर करें। क्या ना करें? अपनों की उपेक्षा ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग गुलाबी। भाग्य आपके पक्ष में 75% लाभ का संकेत तुला राशि वालों। ओम भृगुजाय च विद्महे दिव्यदेहाय च धीमहि तन्नो शुक्र प्रचोदयात्। इस मंत्र का श्रद्धानुसार जाप करने से सारा दिन खुशियों से बीतेगा। नमन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि। दसम भाव में चंद्रदेव, दसम भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें। शास पराक्रम मनोबल में वृद्धि होगी। राजनीतिक और प्रशासनिक क्षेत्र में उत्तम अवसर और लाभ का संकेत नजर आ रहा है। समय उत्तम है। नए स्रोत से धन लाभ होंगे। जनसंपर्क के माध्यम से व्यापार में उन्नति होगी। मकान वाहन लेने का सपना पूरा होगा। पारिवारिक सुख बढ़ेगा और इच्छित मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। कैरियर कारोबार परिश्रम का पूर्ण फल है आज आपको। घर में बरकत होगी, बचत होगी। व्यवसाय में पूंजी निवेश करना सफलता का संकेत और विद्यार्थियों के लिए पढ़ाई में मेहनत का पूर्ण फल मिलेगा। क्या करें? घर परिवार में धार्मिक और मांगलिक कार्य संपन्न कराने में परिवार का साथ दें। क्या ना करें? अपनों से मतभेद ना रखें। शुभ अंक एक, शुभ रंग लाल। भाग्य आपके सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है वृश्चिक राशि वालों। ओम राम दूताय च विद्महे कपिराजाय च धीमहि तन्नो हनुमत प्रचोदयात्। हनुमान जी के इस मंत्र का श्रद्धानुसार जाप करने से पूरा दिन खुशियों से बीतेगा। नमन। और बात करते हैं धनुराशि। नवम भाव में चंद्रदेव और नवम भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि कामकाज कारोबार नौकरी में मेहनत परिश्रम संघर्ष का लाभ मिलेगा, लेकिन कार्यों में जल्दबाजी से बचना होगा। विशेष कार्यों के लिए परिवार की सलाह बहुत जरूरी और जल्दबाजी से बचना बहुत जरूरी। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। कामकाज कारोबार को उत्तम अवसर मिलेंगे।
अध्यात्म और स्वास्थ्य रुझान अच्छा रहेगा। पारिवारिक जिम्मेदारियां पूरी होगी और यात्रा करना भी संभव है। आज कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम का विद्यार्थियों और युवाओं को उत्तम लाभ और सफलता मिलेगी। उच्च अधिकारियों के प्रति वफादार रहें, बैक बाइटिंग से बचें, सहकर्मियों के साथ लेके चले तो कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेंगे। नमो नारायण। क्या करें, कोई भी कार्य पारिवारिक रजामंदी से करें, क्या ना करें, साझेदारी के कार्य में मनमुटाव ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है धनराशि वालों। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। माँ गायत्री के इस मंत्र का श्रद्धानुसार जाप करना, हर विघ्न हर परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि, लेकिन उससे पहले आज का उपाय। कुछ मित्रों ने कहा साहब नौकरी में विघ्न बहुत आ रहा है, बार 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 नौकरी छूट रही, क्या उपाय करें। बुधवार के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत सूर्य उदय से ठीक बारह मिनट पहले श्रद्धा अनुसार हरी मूंग पांच गरीब निर्धन जरूरतमंद लोगों को दान में दे दीजिएगा, जितनी आपकी श्रद्धा हो। ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र का जाप करते गणपति के श्री चरणों में नीले आग के पुष्प अर्पित करना भी बड़ा शुभ रहेगा। लगातार कुछ बुधवार करके देखेगा, विघ्न बाधा परेशानियों से छुटकारा मिल जाएगा। नमो नारायण। और बात करते हैं मकर राशि। अष्टम भाव में चंद्रदेव और अष्टम भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्र में संचरण करें। ग्रह की स्थिति प्रतिकूल है, कार्यक्षेत्र में अनावश्यक बाधा का सामना करना पड़ेगा। परिजनों से अनबन और मनमुटाव की स्थिति उत्पन्न होगी। व्यर्थ के दिखावे से नहीं बचे तो मोटा खर्च है और किसी में बहकावे में आए धन पर मोटा खर्च होगा और परेशानी का संकेत भी है। रात्रि का व्यर्थ भ्रमण आपको नुकसान देगा। गलत संगत हल्की सी चूक समय बर्बाद कर देगी और कानूनी समस्याओं का संकेत है। तथाकथित मित्रों से भी सावधान रहना। विद्यार्थियों और युवाओं के लिए आज का दिन विशेष सावधानी का। क्या करें, पारिवारिक आवश्यकता पर ध्यान दें, क्या ना करें, अधिकारी वर्ग से मतभेद ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग ग्रे, भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत है मकर राशि वालों। ओम शनिश्चराय च विद्महे छाया पुत्राय च धीमहि तन्नो मंदी प्रचोदयात्। श्रद्धानुसार अनुसार इस मंत्र का जाप करेगा, विघ्न बाधाओं परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि। सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहे हैं। समय अनुकूल, कार्यक्षेत्र में अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। लेखन शास्त्र संगीत में प्रोत्साहन मिलेगा। बुजुर्गों का सहयोग प्राप्त, संतान से प्रसन्नता मिलेगी। जिस तरह के ग्रह युग गए युवा विद्यार्थियों के लिए सरकारी नौकरी में और प्राइवेट नौकरी में उच्च अधिकारी का पूर्ण सहयोग मिलेगा। मनोनुकूल कार्य करने का मौका मिलेगा। आपसी तालमेल अच्छा रहेगा। अगर आप प्रशासनिक अधिकारी हैं तो आपका वर्चस्व बढ़ेगा और परीक्षा परिणाम भी अच्छे रहेंगे। क्या करें, कार्य के प्रति ईमानदार रहे। क्या ना करें, भूमि और वाहन के कार्यों में पूंजी निवेश नहीं करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग सिलेटी, भाग्य आपके साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं कुंभ राशि वालों। ओम शनिश्चराय च विद्महे छाया पुत्राय च धीमहि तन्नो मंदी प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं मीन राशि। छठे भाव में चंद्रदेव और छठे भाव में चंद्रदेव सूर्यदेव के नक्षत्रों में संचरण करें, समय शुभ है। कामकाज, कारोबार, नौकरी में बाधाओं के निवारण का संकेत अच्छा नजर आ रहा है। जो कामकाज, नौकरी, व्यवसाय में बाधाएं थी उससे मुक्ति मिलेगी। धन लाभ के मार्ग प्रशस्त होंगे। पारिवारिक माहौल सुखद रहेगा और सुख के साधन बढ़ेंगे। शत्रु परास्त होंगे। आर्थिक परिजन के लिए समय सिद्धि है और नवीन योजना पर विचार विमर्श लाभदायक रहेगा। विद्यार्थी युवाओं के लिए शिक्षा और कैरियर के दृष्टिकोण से आज का दिन बड़ा शुभ है। बाधाओं से छुटकारा पाने के लिए थोड़ा सा नीति नियम सिद्धांतों का पालन करना पड़ेगा, लेकिन मेहनत और परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा और परिवार का साथ मिलेगा। क्या करें? महत्वपूर्ण कार्यों को पूरा करने का प्रयास लाभदायक रहेगा। क्या ना करें? शत्रु को कमजोर न समझे। शुभ अंक नौ, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है। मीन राशि वालों, आज प्रातःकाल नित्य कर्म सुनाना उपरांत श्रद्धानुसार या एक सौ आठ बार वेद माता गायत्री का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आंकलन। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मन अनुमानो ये आपकी मर्जी। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि सन्निधान गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों।
मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।